बहुत स्वागत है आप सभी का totaltv में और मैं हूं आपके साथ जया पाल। सीधे आपको जम्मू लिए चलेंगे जहां राहुल गांधी पहुंचे हैं और चुनावी जनसभा को संबोधित कर रहे हैं। क्या कुछ कह रहे हैं सुनाते हैं आपको।
उनका कितना टैक्स माफ, उनका कितना माफ हुआ है पैसा, उनके कितने बैंक लोन माफ हुए हैं। कोई बीमार होता है, अस्पतालों में लाखों रुपए लग जाते हैं, उनका कितना कर्ज माफ हुआ है? जीरो। आप अगर बैंक लोन लेते हो और पैसा वापस नहीं देते हो, आपको जेल में डाल देते हैं, जेल में डाल देते हैं। और अंबानी अदानी जैसे लोग बैंक लोन लेते हैं, पैसा वापस नहीं देते हैं, कहते हैं चलो और पैसा ले लो, कितना चाहिए, एक हजार करोड़, दो हजार करोड़, पचास हजार करोड़, एक लाख करोड़, जितना चाहिए ले लो, जो करना है करो, जो इंडस्ट्री खरीदनी है खरीदो, लखनऊ का एयरपोर्ट चाहिए ले लो, मुंबई का एयरपोर्ट चाहिए, अच्छा वो किसी और के हाथ में, चलो सीबीआई केस लगाओ, ईडी केस लगाओ, परे करो उसको, अदानी को दो। ये made make in India, make in India, make in India बात करते रहते हैं, डिफेंस इंडस्ट्री की बात करते हैं, सारे के सारे कॉन्ट्रैक्ट्स अदानी जैसे लोगों को जा रहे हैं। बाहर इजराइल की कंपनी हथियार बनाती है, लेबल अदानी का लग जाता है। इजराइल की कंपनी ड्रोन बनाती है, लेबल अदानी का लग जाता है, और कहते हैं मेक इन india हो गया। कैसे मेक इन india हो गया? इजरायली हथियार है, make in make by Adani हो गया है, मेड इन india नहीं हुआ है। और यही हालत पूरे देश में है। अगर आप गरीब हो तो इलेक्ट्रिक मीटर लगेगा, मॉडर्न टेक्नोलॉजी लगेगी, चमकते हुए मीटर लगेंगे, आपके जेब में से पैसा निकालते जाएंगे, निकालते जाएंगे, निकालते जाएंगे। जीएसटी लगेगी। अभी आपने पता नहीं अन्नपूर्णा रेस्टोरेंट वाली कहानी सुनी या नहीं? वो फाइनेंस मिनिस्टर के सामने खड़ा होता है, कहता है मैडम बड़ी मुसीबत है, मैं अगर बन बेच, बेचूं एक जीएसटी लगती है, अगर उसमें क्रीम डाल दूं दूसरी जीएसटी लगती है, अगर बन और क्रीम अलग बेच दूं तो तीसरी जीएसटी लगती है, मैं क्या करूं? और यही हालत सबके साथ है। ऐसी कॉम्प्लिकेटेड जीएसटी बना दी है, क्यों? एक्सटॉर्शन करने के लिए।
गलती करो, ईडी वाले, सीबीआई वाले, इनकम टैक्स वाले आ जाएंगे, जीएसटी वाले आ जाएंगे, पैसा लेंगे चले जाएंगे। यही सिस्टम चल रहा है। तो ये चुनाव आपको अधिकार देने का चुनाव है और शुरुआत स्टेटहुड है। उसके बाद सरकार आएगी, जम्मू कश्मीर के जो स्मॉल और मीडियम बिजनेसेस हैं, जो लोकल इंडस्ट्री है, उनकी रक्षा करने वाली सरकार होगी। बैंक के दरवाजे आपके लिए खुलेंगे, आपको सपोर्ट मिलेगी, आपको टेक्नोलॉजी मिलेगी। उनकी जगह है, अंबानी की जगह है, अदानी की जगह है, मगर आपकी भी जगह है। यह नहीं होगा कि भैया उनको सब कुछ दे दिया और जम्मू के कश-, जम्मू के कश-, जम्मू कश्मीर के लोग देखते रह गए। पीओके से रेफ्यूजीज आए, उनसे मनमोहन सिंह जी ने वायदा किया था, वो वायदा पूरा किया जाएगा। सॉरी, कश्मीरी पंडित्स के, कश्मीरी पंडित से जो मनमोहन सिंह जी ने वायदा किया था वो वायदा पू-, वायदा पूरा किया जाएगा। और जो हमारे रेफ्यूजीज हैं जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड जे एंड के से आए हैं, 2014 में जो उनको वायदा किया, किया गया था फाइनेंशियल पैकेज का, वो भी हम पूरा करके दिखाएंगे। ये जो स्मार्ट मीटर्स लगा रखे हैं, ये जो नरेंद्र मोदी की जी की टेक्नोलॉजी है, इसको हम यहां से हटा देंगे, ये हमें नहीं चाहिए। और जो पंजाबी है इसको हम ऑफिशियल लैंग्वेज बना देंगे। मगर मेन बात मैं आपसे कहना चाहता हूं कि देखिए, एक तरफ हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री हैं, उनका डायरेक्ट कनेक्शन ऊपर है, वो भगवान से बात करते हैं। सुबह उठते हैं, वो कहते हैं कि भैया मैं नॉन बायोलॉजिकल हूं, आप लोग बायोलॉजिकल हो, नरेंद्र मोदी नॉन बायोलॉजिकल है, वो इंसान नहीं है, वो डायरेक्ट भगवान से कनेक्शन लेता है। सुबह भगवान उनसे कहते हैं क्या करना है, वो करते हैं। हम इंसान हैं, हम आप जैसे हैं, हम आपकी बात सुनना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, और ये दिल का रिश्ता है। मैं लोकसभा में हूं, ऑपोजिशन लीडर हूं, जहां भी आपको मेरी जरूरत हो, जहां भी जरूरत हो, रेफ्यूजीज के मामले में हो, स्टेटहुड के मामले में हो, स्मॉल मीडियम बिजनेस के मामले में हो, जहां भी आप मुझे ऑर्डर करोगे, जो भी आपका हुक्म हुक्म होगा, मैं आपके लिए वहां कर दूंगा। और जब भी आप चाहोगे कि भैया राहुल जम्मू आओ, हमारी बात सुनो, हमारी मदद करो, मैं आपको आपके सामने दिखूंगा। आपको स्टेटहुड देने की जरूरत है, यह मैं आपको गारंटी कर रहा हूं। आज नहीं तो कल india गठबंधन आपको स्टेटहुड दे देगा। आप सबका दिल से मैं धन्यवाद करना चाहता हूं। नमस्कार, जय हिंद।
तो बताते चले कि जम्मू से आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं जहां राहुल गांधी पहुंचे हैं चुनावी प्रचार प्रसार के लिए और आज दूसरे चरण का मतदान जहां हो रहा है तो वहीं तीसरे चरण का मतदान एक अक्टूबर को होना है। लेकिन उससे पहले राहुल गांधी के चुनावी जनसभा है जिसमें राहुल ने एक बार फिर से ईडी सीबीआई पर निशाना साधा, केंद्र पर निशाना साधते हुए नजर आए हैं और साथ ही अपने संबोधन में अडानी का भी जिक्र करते हुए नजर आए हैं। तो बता दें कि राहुल गांधी की ये चुनावी जनसभा थी जहां राहुल गांधी ने संबोधन दिया। और आज जम्मू कश्मीर की अगर बात करें तो आज दूसरे चरण का जो मतदान है वो सुबह छह बजे से ही जारी है, जो कि शाम छह बजे तक जारी रहेगा। सुबह सात बजे से शुरू होकर अब तीसरे चरण का मतदान होना है, जो कि एक अक्टूबर को मतदान किया जाएगा। बता दें कि जम्मू कश्मीर में आज राहुल गांधी पहुंचे हैं और ये चुनावी दौरा है जो उसमें प्रचार प्रसार करते हुए राहुल गांधी नजर आए। तो जम्मू कश्मीर की जनता को अपने संबोधन के दौरान साधते हुए नजर आए और केंद्र पर भी निशाना साधा है। तो राहुल गांधी की जनसभा थी आज जम्मू कश्मीर में और इस दौरान केंद्र पर निशाना साधा, ईडी सीबीआई पर भी निशाना साधा है और तीसरे चरण का मतदान होना है, उससे पहले ये प्रचार प्रसार काफी जोर पकड़ता हुआ नजर आ रहा है।